बी, विद्रोह के कारण। सामान्य परिचय। एंग्लो इण्डियन इतिहासकारों ने सैनिक असन्तोषों तथा चर्बी वाले कारतूसों को ही अठारह के महान विद्रोह का सबसे मुख्य तथा महत्वपूर्ण कारण बताया है। इसके अतिरिक्त अठारह ईस्वी के विद्रोह के राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक और सैनिक कारण विद्यमान थे। परंतु सीधे तौर पर इसका मुख्य कारण अंग्रेजों द्वारा भारतीय जनता का अमानवीय शोषण था। इसके प्रमुख कारणों का विश्लेषण इस प्रकार है। नंबर एक, राजनीतिक कारण। नंबर दो, आर्थिक कारण। नंबर तीन, सामाजिक धार्मिक कारण। नंबर चार, सैनिक कारण। नंबर पाँच, तात्कालिक कारण। नंबर एक, राजनीतिक कारण। ईस्ट इंडिया कंपनी की भारतीय रियासतों पर क्षमताशाली नियंत्रण और धीरे धीरे समाप्ति की नीति ने लॉर्ड वेलेजली के अधीन सहायक संधि की प्रणाली के रूप में एक निश्चित आकार धारण कर लिया था। इसी क्रम में डलहौजी के व्यपगत सिद्धांत ने हिंदू राजाओं से दत्तक पुत्र लेने का अधिकार छीन लिया, जिसने आग में घी का काम किया। यद्यपि मुगल सम्राट 1803 ईस्वी से ब्रिटिश संरक्षण में रहने लगा था, लेकिन मान मर्यादा से संबंधित उनके दावे स्वीकृत थे। वे गवर्नर जनरल को प्रिय पुत्र और वफादार नौकर कहकर संबोधित करते थे। ब्रिटिश गवर्नर जनरल एमहर्स्ट ने बादशाह को यह समझा दिया कि उनकी बादशाहत नाम मात्र की है और दरबार के ब्रिटिश रेजिडेंट ने नजर देते समय खड़े होने से इंकार किया। इसके बाद एक ब्रिटिश गवर्नर जनरल ऑकलैंड ने बादशाह को अपने दावे और अधिकार छोड़ने को कहा तथा नजर लेने, खिल्लत देने और दरबार करने से रोक दिया। इसी क्रम में डलहौजी ने सम्राट को लाल किले से हटने के साथ साथ बादशाह की उपाधि छोड़ देने के लिए कहा। इन घटनाओं से सभी लोग मुगल बादशाह के अपमान से नाराज हुए, जो कि उनकी बादशाहत को मिट्टी में मिलते हुए नहीं देखना चाहते थे। इस संदर्भ में अलेक्जेंडर डफ ने लिखा है, पिछले सौ वर्षों से समस्त भारत में लोग निजी घरों में अथवा मस्जिदों में तैमूर के वंश, जिसका प्रतीक वे दिल्ली के सम्राट को मानते हैं, की समृद्धि के लिए प्रार्थना करते रहे हैं। इस तैमूर के वंश की समृद्धि का अर्थ केवल अंग्रेजी साम्राज्य का पतन और प्राचीन वंश का पुनः स्थापन ही है। इसी क्रम में अवध के नवाब वाजिद अली शाह को अपदस्थ कर कुशासन के आधार पर फरवरी अठारह ईस्वी में अवध को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया, जबकि अवध से अधिक अंग्रेजों का समर्थक तथा आज्ञाकारी राज्य कोई भी नहीं था। अवध को एक चीफ कमिश्नर का क्षेत्र बना दिया गया और हेनरी लॉरेंस पहला चीफ कमिश्नर नियुक्त हुआ। इसी क्रम में डलहौजी ने उचित एवं अनुचित तरीकों से देशी राज्यों का अपहरण किया।
उसने गोद लेने को निषेध कर सतारा, जैतपुर, संभलपुर, बघाट, उदयपुर, झांसी और नागपुर को ब्रिटिश राज्य में मिला लिया। इसी प्रकार अंग्रेजों ने पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र नाना साहब की पेंशन भी बंद कर दी तथा कर्नाटक, सूरत और तंजौर के राजाओं की उपाधियों का अंत कर दिया गया। अठारह ईस्वी में डलहौजी ने जमींदारों एवं जागीरदारों की जांच के लिए बंबई में इनाम कमीशन बैठाया, जिसने पैंतीस हजार जागीरों की जांच की और लगभग बीस हजार जागीरें जब्त कर ली। कंपनी की सेवा में भारतीयों को उच्च पदों पर नहीं रखा गया। उपरोक्त राजनीतिक कारण भी विद्रोह के कारण थे। नंबर दो, आर्थिक कारण। अंग्रेजों की आर्थिक शोषण की नीति भी विद्रोह का प्रमुख कारण थी। यह शोषण भूमि व्यवस्थाओं के नए नए आविष्कार करों में वृद्धि एवं भारतीय उद्योग धंधों को नष्ट करके किया गया। इसी क्रम में सूखा, बाढ़ आदि के कारण फसलें न होने पर महाजनों से कर्ज लेकर लगान अदा करना होता था। कर्ज न अदा कर पाने पर सूदखोर जमीन पर कब्जा कर लेते थे। न्यायालयों एवं महाजनों के बीच गठबंधन से ऐसी स्थिति पैदा हो गई। इसके अतिरिक्त अंग्रेजी सरकार ने भारतीय जनता पर अतिरिक्त कर बढ़ा दिए, जिसको वसूलने के लिए अधिकारियों ने जनता पर बेइंतहा जुल्म ढाए, जिससे भुक्तभोगी सत्ता उखाड़ फेंकने के लिए किसी भी अवसर का स्वागत करने को तैयार थे। अंग्रेजों के आने के पूर्व भारत एक कृषि प्रधान देश ही नहीं था, बल्कि यहाँ का उद्योग और व्यापार बहुत उन्नतशील दशा में था। लेकिन अंग्रेजों की आर्थिक नीतियां भारतीय उद्योगों और व्यापार के विरुद्ध थीं। ईस्ट इंडिया कंपनी के राजनैतिक शक्ति के प्रयोग से भारतीय हस्तशिल्प और व्यापार का सर्वनाश हो गया था। जब अंग्रेजों की स्थिति भारत में मजबूत हो गई, तब उन्होंने भारत के कच्चे माल को न्यून मूल्य पर इंग्लैंड भेजना प्रारंभ किया और उसी कच्चे माल को पक्के मालों में बदलकर भारत में महंगे दामों में बेचा जाने लगा। हमारे राष्ट्रीय नेताओं, जिनमें दादा भाई Naoroji, R P Dutt, R C Dutt, Gopal Krishna Gokhale आदि प्रमुख थे, जिन्होंने अंग्रेजों की आर्थिक नीतियों की कड़ी आलोचना की। इसी क्रम में दादा भाई नौरोजी ने 1861 ईस्वी में प्रकाशित अपनी पुस्तक poverty and un British rule in India में धन निकासी का सिद्धांत प्रस्तुत किया। नंबर तीन, सामाजिक धार्मिक कारण। सभी विजेता जातियों की भांति अंग्रेज शासक विजित लोगों के प्रति बहुत रूखे तथा धृष्ट थे। इसके अतिरिक्त वे जाति भेद की भावना से भी प्रेरित थे। वे भारतीयों को हे दृष्टि से देखते थे और हिंदुओं को बर्बर और मुसलमानों को कट्टरपंथी, बेईमान और निर्दयी समझते थे। लॉर्ड विलियम बेंटिक एवं डलहौजी के समय हिंदू समाज में व्याप्त कुरीतियों को दूर करने के लिए सती प्रथा, कन्यावध, बाल विवाह का निषेध एवं विधवा विवाह के समर्थन आदि पर कानून बनाए गए। पुरोहित वर्ग ने जानबूझकर अंग्रेजों के इन विचारों को चुनौती दी।
क्योंकि इन कार्यों से उनकी शक्ति एवं प्रभाव में कमी आई। यूरोपीय अधिकारियों द्वारा भारतीयों के साथ किए गए व्यवहार का उल्लेख करते हुए तिलक ने लिखा है कि कोई भी आत्मसम्मान युक्त जाति इसे एक घंटे के लिए भी बर्दाश्त नहीं करेगी। सामाजिक दृष्टि से भारतीयों के प्रति अंग्रेजों के विचार एवं उनके व्यवहार बहुत ही अपमानजनक हुआ करते थे। यूरोपीय अधिकारी वर्ग भी भारतीयों के साथ अमानवीय व्यवहार किया करता था। इसी क्रम में जब 1813 ईस्वी में ईसाई मिशनरियों को भारत में आने की अनुमति दी गई, तब से उनका प्रचार कार्य बहुत बढ़ गया। अब शिक्षण संस्थानों में भी ईसाई धर्म का प्रचार प्रारंभ हुआ। अठारह ईस्वी के अकाल के समय अनेक व्यक्तियों को ईसाई बनाया गया। 1845 ईस्वी में एक नियम द्वारा कारागार में बंदियों को अपने भोजन के बर्तन ले जाने पर रोक लगा दी गई तथा कैदियों का भोजन एक गैर ब्राह्मण द्वारा बनाया जाना प्रारंभ किया गया, जिससे कैदियों को लगा कि उन्हें ईसाई बनाया जा रहा है। वीर सावरकर ने लिखा है कि सैनिक एवं असैनिक उच्च अधिकारी राम एवं मुहम्मद को गालियां देते थे तथा सैनिकों को ईसाई बनने की प्रेरणा देते थे। मंदिरों, मस्जिदों तथा उनके पुरोहितों एवं इमामों या लोक उपकारी संस्थाओं की जमीन पर लगान लगाने से भी लोगों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची और उन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह में समर्थन किया। अठारह में हाउस ऑफ कॉमन्स में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के निदेशक मैंजिलस ने कहा, दैव संयोग से भारत का विस्तृत साम्राज्य हमें मिला। ईसाइयत का पताका भारत के एक कोने से दूसरे कोने में फहरा देंगे। 1850 ईस्वी में पास किए गए धार्मिक अयोग्यता अधिनियम द्वारा हिंदू रीति रिवाजों में परिवर्तन लाया गया। अर्थात धार्मिक परिवर्तन से पुत्र अपने पिता की संपत्ति से वंचित नहीं किया जा सकता था। इस कानून का मुख्य लाभ ईसाई बनने वालों को था। इसके अतिरिक्त लोगों ने यह भी अफवाह फैला दी कि लॉर्ड कैनिंग को विशेष आज्ञा दी गई है कि वह भारत को ईसाई बना दे। ऐसे वातावरण में यह विश्वास किया जाने लगा कि रेलवे और वाष्पपोत भारतीय धर्म परिवर्तन का एक अप्रत्यक्ष साधन है। नंबर चार, सैनिक कारण। भारतीय समाज के उच्च वर्ग के लोगों में जो असंतोष व्याप्त था, वह बंगाल सेना के भारतीय सिपाहियों में भी व्याप्त था। बंगाल सेना के अधिकांश सैनिक ब्राह्मण या राजपूत थे, जो प्रायः उस अनुशासन को स्वीकार करने के उद्यत नहीं थे, जिसके अनुसार उन्हें और निम्न जातीय सैनिकों को समान माना जाए। इसी क्रम में सर चार्ल्स नेपियर को इन उच्च जातीय भाड़े के सैनिकों पर कोई विश्वास नहीं था। भारत में अंग्रेजी साम्राज्य के प्रसार से सैनिकों की सेवा शर्तों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। अब उन्हें अपने देश से दूर सेवा करनी पड़ती थी, जिसका उन्हें अतिरिक्त भत्ता भी नहीं मिलता था।
कार्नवालिस की आंग्लीकरण की नीति के कारण भारतीयों के लिए पद वृद्धि के दरवाजे बंद हो गए। इसके साथ ही भारतीय सिपाहियों का वेतन भी बहुत कम था। भारतीय सिपाहियों का पहला विद्रोह सत्रह ईस्वी में तब हुआ जब बक्सर में मीर कासिम के विरुद्ध लड़ते हुए मुनरो की सेना की एक बटालियन नवाब की सेना में मिल गई। उस बटालियन की सेना पर मुकदमा चला और 24 सिपाहियों को तोप से उड़ा दिया गया। सेना में प्रथम धार्मिक विरोध 1806 ईस्वी में वेल्लोर में हुआ। यहाँ माथे पर तिलक लगाने और पगड़ी बांधने पर रोक लगाई गई, जबकि दाढ़ी मुड़वाना आवश्यक किया गया। पगड़ी की जगह एक हैट लगाया जाना प्रारंभ किया गया, जिस पर चमड़े की तुर्रा और पंख लगा होता था। इस प्रथा के विरुद्ध सैनिकों में वहाँ के किले में नजरबंद टीपू के लड़कों ने चिंगारी दे दी और सिपाहियों ने विद्रोह कर दिया। अंग्रेज़ी सेना ने अंततः विद्रोह को कुचल दिया। इसी क्रम में सेना में एक अन्य धार्मिक विरोध 1824 ईस्वी में हुआ, जब बैरकपुर की सैतालीसवीं रेजिमेंट ने वर्मा जाने से इंकार कर दिया, क्योंकि हिंदुओं के लिए समुद्र पार जाने का मतलब था उनका धर्म नष्ट होना। परिणाम स्वरूप विरोध करने वाले सिपाहियों को फांसी दे दी गई और सैतालीसवें रेजिमेंट को भंग कर दिया गया। इसी क्रम में दुगने वेतन भत्ते के विरोध में 1844 ईस्वी में फिरोजपुर की चौसठवीं रेजिमेंट ने भी विद्रोह कर दिया, जिसके नेताओं को सजा दी गई और रेजिमेंट को भंग कर दिया गया। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह इन विद्रोहों की पराकाष्ठा थी। अठारह सौ चौवन ईस्वी में डाकघर अधिनियम पारित होने पर सैनिकों की निशुल्क डाक सुविधा समाप्त कर दी गई। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में कैनिंग की सरकार ने सेना भर्ती अधिनियम पारित कर दिया, जिसके अनुसार सेना के सभी सैनिकों को यह स्वीकार करना होता था कि जहाँ कहीं भी सरकार को आवश्यकता होगी, वे वहीं कार्य करेंगे। इसके अतिरिक्त क्रीमियन युद्ध में विनाश के कारण सैनिकों का साधारण मानसिक बल भी कम से कम हो गया था। उपरोक्त कारणों से सैनिकों में विद्रोह की भावना प्रबल हो गई। नंबर पाँच, तात्कालिक कारण। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में सरकार ने पुरानी लोहे वाली बंदूक ब्राउन बैस के स्थान पर न्यू इनफील्ड राइफल के प्रयोग का निश्चय किया। इस नवीन राइफल के प्रयोग का प्रशिक्षण डम डम, अंबाला और सियालकोट में दिया जाना था। इस राइफल में कारतूस के ऊपरी भाग को मुँह से काटना पड़ता था। जनवरी अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में बंगाल सेना में यह जानकारी हो गई कि कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई है। सैनिक अधिकारियों ने इस अफवाह की जाँच किए बिना तुरंत इसका खंडन कर दिया। सैनिकों को विश्वास हो गया कि चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग उनका धर्म भ्रष्ट करने का निश्चय प्रयत्न है। इस घटना ने चिंगारी का कार्य किया और मंगल पांडे ने विद्रोह की शुरुआत कर दी। यह एक तात्कालिक कारण था।